नमस्कार दोस्तों, आज एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर हम डिस्कस करेंगे और वो टॉपिक रिलेटेड है दुनिया में अमेरिका और चीन के बीच में जो CHIP WAR चल रहा है उसको लेकर। अब देखिए, CHIP WAR आप सब जानते हैं कि हमारे पास आज की तारीख में जो भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं उन सभी डिवाइसेस की जो प्रोसेसिंग है वो माइक्रोचिप पे आधार पर ही होती है और बिना माइक्रोचिप के कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का आज की तारीख में चलना बहुत ही मुश्किल है। इसका मतलब यह है कि आज की जो डिजिटल क्रांति है उसका आधार यही माइक्रोचिप्स है और यह माइक्रोचिप्स ऑटोमोबाइल से लेके मोबाइल्स, कंप्यूटर, लैपटॉप्स और, और आधुनिक जो टेक्नोलॉजी हमारे बीच आ चुकी है वो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी की और साथ-साथ क्वांटम कंप्यूटर की। तो इन टेक्नोलॉजीज़ के लिए भी बहुत ही हाई एंड चिप्स की ज़रूरत पड़ती है और ये चिप्स बेसिकली दो या तीन कंट्रीज़ के अधिकार क्षेत्र में आती हैं, जिसमें से सबसे प्रमुख नाम है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का, जिसके पास इन चिप्स के डिज़ाइन और सॉफ्टवेयर हैं और साथ-साथ इन चिप्स का उत्पादन करने वाली जो कंपनी है जिसमें कि प्रमुख रूप से नाम लिया जाता है टीएसएमसी का, वह कंपनी एक ताइवानी कंपनी है और उसका जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है वो ताइवान में स्थित है। और साथ ही साथ दक्षिण कोरिया की कंपनी सैमसंग जो कि चिप्स के डिज़ाइन, सॉफ्टवेयर और मैन्युफैक्चरिंग भी करती है, वो साउथ कोरिया में स्थित है। तो ऐसी स्थिति में हम देखते हैं कि दुनिया के जो दो या तीन राष्ट्र हैं और ख़ास तौर से इसमें एक नीदरलैंड का नाम भी लिया जाना चाहिए, क्योंकि चिप बनाने वाली जो उपकरण है, जो मशीनें हैं, वो नीदरलैंड की कंपनी एएसएमएल द्वारा ही बनाए जाते हैं। तो ये जो तीन चार कंट्री हैं, एक तरीके से कहा जाए तो चिप मार्केट पे या ग्लोबल चिप्स की जो सप्लाई चेन है उसके ऊपर पूरा की पूरा जो नियंत्रण है इन तीन या चार कंट्रीज़ का है। अब देखिए, जब कोविड नाइन्टीन के दौरान ताइवान में लॉकडाउन हुआ तो वहाँ पर चिप उत्पादन जो फैक्ट्री है टीएसएमसी और अन्य जो चिप उत्पादक कंपनियाँ हैं उनमें उत्पादन ठप हो गया और ऐसी स्थिति में यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की कई ऑटोमोबाइल कंपनियों को चिप शॉर्टेज का सामना करना पड़ा। तो इस स्थिति को देखते हुए यूनाइटेड स्टेट्स, जिसके दिमाग में ये चीज़ पहले से बैठी हुई थी कि हमें ग्लोबल चिप सप्लाई की <clears throat> एक चैन सुनिश्चित करनी चाहिए, उसको एक बहुत बड़ा धक्का लगा और उनकी एक पॉलिसी में चेंज आया और उन्होंने ये कोशिश की कि जो ग्लोबल सप्लाई चेन है माइक्रोचिप्स की, कहीं ना कहीं वो अमेरिका में स्थित होनी चाहिए। उसकी जो फाउंड्रीज हैं, उसको बनाने वाली जो फैक्ट्रीज हैं वो चाइना में की जगह पे, अ, ताइवान या चाइना की जगह पे यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में शिफ्ट होनी चाहिए। और दूसरा और जो सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर था वो ये था कि अमेरिका के दिमाग में इस चीज़ को लेके काफ़ी परेशानी चल रही थी कि ये जो हाई एंड चिप्स है जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी में यूज़ होती हैं, इन चिप्स के आधार पे चाइना जैसा कंट्री की जो कि आज की तारीख में अमेरिका का दुश्मन नंबर वन है, वो एक अत्याधुनिक मिलिट्री वेपन्स बना सकता है। तो कहीं ना कहीं अमेरिका का ये कोशिश लगातार चल रही है कि चीन तक इन हाई एंड चिप्स की पहुंच को रोका जा सके। ना तो दुनिया का कोई देश ऐसी हाई एंड टेक्नोलॉजी वाली चिपें चाइना को प्रोवाइड कराए और ना ही चाइना इस स्थिति में पहुंच पाए कि इन चिप्स को वो अपने यहाँ स्वयं उत्पादित करने लग जाए। आपको पता होगा कि 2015 से मेड इन चाइना का एक अभियान चीन के द्वारा चलाया जा रहा है, जिसका उद्देश्य यह है कि इलेक्ट्रॉनिक क्षेत्र में और ख़ास तौर से माइक्रो प्रोसेसर या माइक्रो चिप्स के फील्ड में वो सेल्फ सफिशिएंट बन जाए, यानी कि सारी की सारी ग्लोबल चेन उसको बनाने से लेके उसके डिजाइनिंग, उसके सॉफ्टवेयर, उसका प्रोडक्शन सब कुछ चाइना में हो। तो ऐसी स्थिति में अमेरिका के लिए चिंता वाजिब है और इसी को देखते हुए चाइना, अमेरिका की सारी कोशिशें इस बात पर फोकस्ड हैं कि चीन की पहुंच तक इन चिप्स को दूर रखा जाए। और इसी कोशिश में अमेरिका ने चिप फोर एक इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन या एक डायलॉग फोरम भी बनाया है, जिसके सदस्य हैं साउथ कोरिया, ताइवान और दक्षिण कोरिया। तो ऐसी स्थिति में और साथ में जापान भी इसमें शामिल है, क्योंकि ये तीन चार जो कंट्रीज हैं CHIP TECHNOLOGY की जो ग्लोबल सप्लाई चेन है उसके ऊपर एक अधिकारिता रखते हैं। तो अमेरिका के एक तरफा प्रतिबंध चाइना को इस टेक्नोलॉजी की पहुंच तक रोक नहीं पाएंगे। इसी चीज को देखते हुए अमेरिका ने इन अन्य तीन या चार सदस्यों का सहयोग भी प्राप्त किया है। और आज की तारीख में हम देखते हैं कि जापान है या साउथ कोरिया है, इन्होंने भी अमेरिका के इस इनिशिएटिव का सपोर्ट किया है और उन्होंने इस बात का प्रॉमिस किया है कि वो ऐसी हाई एंड टेक्नोलॉजी वाली चिपें चीन को निर्यात नहीं करेंगे। और साथ ही साथ यूरोपियन कंट्री नीदरलैंड ने भी ये कहा है कि उनके यहाँ की जो कंपनी है ASML, जो कि इन चिप्स के मैन्युफैक्चरिंग में काम आने वाली मशीनें बनाती है, जिनको कि लिथोग्राफी मशीनें कहा जाता है, उन मशीनों का एक्सपोर्ट चीन को नहीं करेंगे। तो ऐसी स्थिति में चीन के लिए बड़ा मुश्किल है अपने सेल्फ रिलायंट, एक सेल्फ सफिशिएंट एक सिस्टम को जनरेट करना जिसके ऊपर की चीन जो है विदेशी निर्भरता को कम कर सके। तो ये सारे प्रयास के लिए चीन के लिए बहुत ही एक चिंताजनक स्थिति है और एक धक्के वाली चीज़ है कि इस तरीके से चीन की जो सेमीकंडक्टर पूरी इंडस्ट्री है उसके लिए एक सेटबैक है। और अमेरिका की कोशिश निरंतर इस दिशा में जारी है और चिप्स एंड माइक्रो कंडक्टर्स को रोकने के लिए अमेरिका के द्वारा जो नया एक्ट बनाया गया है वो बहुत ही कठोर है और उसमें ये स्पष्ट कर दिया गया है कि कोई भी अमेरिकन सिटीजन चाइनीज़ कंपनी जो कि ख़ास तौर से इलेक्ट्रॉनिक क्षेत्र में जुड़ी हुई हैं उनमें काम नहीं करेगा, otherwise they have to deprive from their citizenship. तो ये एक बड़ी अनोखी सी चीज़ हमको देखने को मिल रही है। तो इसी को हम CHIP WAR कहते हैं, जहाँ पे जिस हाई एंड माइक्रो चिप्स की टेक्नोलॉजी पर एक अधिता, एक अधिकारिता के लिए अमेरिका और चाइना के बीच में आपस में एक द्वंद्व चल रहा है। और चीन की पूरी पूरी कोशिश है कि किसी न किसी तरीके से वो एक छोटे नैनोमीटर वाली यानी कि छोटे से छोटे ट्रांजिस्टर वाली एक चिपें बना सके ताकि उसको हाई एंड मिलिट्री यूजेस में काम में लिया जा सके। तो उम्मीद करता हूं कि आपका ये वीडियो आज का आपको थोड़ी बहुत इस CHIP WAR के बारे में जानकारी देने में सफल हुआ होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो ऐसे वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह की और जानकारी के साथ। तब तक आप सबका समय शुभ हो। धन्यवाद।